दिली के मुखे मंत्री अर्विन के जिवाले आज मंगलवार को प्रवितन दिशाले की कस्टेडी से अपना दूसरा निर्देश जारी किया है इसे पहले सियम के जिवाले सिवरिज की समस्या को लेकर पहला आदेश जल मंत्राले को लेकर दिया था जबकि दूसरा निर्देश आज स्वास मंत्राले को दिया है इस मामले को लेकर भाजपा रामादमी पार्टी के बीश तक्रार बढ़ गई है मामला अब दिल्ली के उपराज जपाल विने कुमार सकसेना के पास पहुँच चुका है ताज़ा जानकारी के मताबे गीटी की रास्तर से मुक्यमंत्री द्वारा निर्देश जारी करने को लेकर भाजपा नेता मंजिंदर सिंग सिर्सा ने उपराज जपाल से शुकायत की है उन्होंने कहा कि इस तरह के नर्देश जारी नहीं किये जा सकते भाजपा नेताम मंजिंदर सिंग सीरसा ने सीम द्वारा सिवरिज की समस्या को लेकर जारी किये गए आदेश की प्रमानिकता पर सवाल उठाए है साथी दिली के उपरा जपाल को पत्र लिख कर कहा कि दस्तावेज में केजिवाल के हस्ताक्षर नहीं है और उन्होंने इसके फर्जिवारी के खिलाफ एफ आयार दर्ज करने का आगरे किया है सीरसा ने कहा है कि आदेश में अर्विंद के जिवाल के हस्ताक्षर भी नहीं है इसलिए आदेश फर्जी है दिली जल मंत्री आतिशी ने अवेद रूप से अपनी आदिकारी श्रमता का दुरूप्योग किया आपकारी नीदी गोटाले से लिड़े मनी लॉंडरिंग मामने में गिरफतार मुखे मंत्री अर्विंद के जिवाले इड़ी की रासत से ही सरकार चलाना शुरू कर दिया है उन्होंने रविवार को जल मंत्री आतिशी को दिये पहले आदेश में कहा था कि दिली में सीवर और पानी के समस्या का समधान किया जाए उन्होंने लिखा था मैं जेल में हूँ पर लोगों को जरा भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए